तो दोस्तो आज मैं चर्चा करने जा रहा हूं RRB JE Recruitment जो इंडियान रेलवेज में बहुत बड़ी वैकेंसी निकली है बंपर वैकेंसी जुनियर इंजिनियर की पोस्ट पे है तो जो कैंडिडेट इंजिनियरिंग करके बैठे हुए है या डिप्लोमाइन इंजिनियरिंग इसको यह problem होती है कैसे apply करना है कहां से apply करना है जो इस application process में बहुत सारा दिक्कते face करनी होती है तो यह सारी जो problem है उसका इस वीडियो में आपका दूर हो जाएगा आप जो एक वीडियो को अंद्ट देखेगा इसमें आपके सारे dot जो हैसको application process के regarding किलियर हो जाएगा तो तो दोस्तो अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजेगा यह आपके फायदे के लिए है तुकि आपका जो भी इंपोर्टेट नोटिफिकेशन रिगार्डिंग गुवर्मेंट जॉब्स प्राइबेट जॉब्स वाकिन ड्राइब्स यह स जॉब रोल जुए जूनियर इंजीनियर का है तुकि कालिफिकेशन एनी डिग्री बी बी टेक और डिप्लोमा डिट टूटल वैकनशी आपका जो है सुथ 13,487 है पहले 14,000 सम्थिंग था बट रेलवे में फिर से रिवाइज करके वैकनशी को रिडूस कर दिया है अभी 13, 34,487 है साल। आपका 35,400 है ठीक है दोस्तो तो अभी यह सो आप यह देख लेते है करके यहां देख लिजह जॉब लोकlaimन जो टो हुट ने डेलवे में लोकेशन है जिस आरिव connect में भटेंगे उस आरवी अपर आपका जो जॉब लोकेशन देगा अप्लिकेशन स्टार्ट तो दो जन्वरी से हो रही है और लास्ट डेट आपका जुह से 31 जन्वरी 2019 तो यहां पर आपका जूनियर इंजिनियर का जो पोस्ट है उसमें देख लिए डिपलोमा या डिग्री इन इंजिनियरिंग रिलिवेंट है ड वह भी डिसिप्लिन का अपलाई कर सकता है त्में ठीक है और एक है जुनियर इंजिनियर इंफोर्मेशन टेकनोलोजी तैंफोर्मेशन टेकनोलोजी के लिए जो आपका होना चाहिए वह होगा पोस्ट ग्रेजुएट डिपलोमा इन कंप्यूटर आप्लिकेशन या बीसी होना चाहिए computer science में ठीक है या BCA होना चाहिए या BTEC information technology BTEC computer science होना चाहिए यह एक जो है DOECCB level course जो three years duration का होना चाहिए तो यानि इसमें अगर आप BSC computer science किये हुए हैं या information technology में तो भी आप junior engineer इस post के लिए applicable है या post graduate diploma in computer application की हैं तब भी आप आले जोले हैं तो दोस्तों इसमें एक और post chemical and metallurgical assistant इसमें आपको bachelor degree होना चाहिए in science with physics and chemistry तो जो बंदा bachelor degree जो science से किया हुआ या physics या chemistry से वो भी इसमें apply कर सकता है तो ठीक है दोस्तों और आपका age जो होना चाहिए आपका 18 to 33 years minimum 18 और maximum 33 ठीक है अब जो इस देख लिए यह total vacancy इतना है junior engineer का सबसे ज्यादा है बारा हजाद 844 और information technology के लिए 29 और यह आपका सुप्री डेंटेंटेंट जो है डिपोर्ट material के लिए 227 chemical and metallurgical assistant के लिए 387 पोस्त है तो यह सारा vacancy table देख लिया आपने अब आप देखते है selection process जो है क्या है तो selection process में आपको two stage examination आपको face करना होगा तो first होगा वो CBT based होगा one first stage again second stage CBT होगा first stage CBT में जो है सो आपका तो बस aptitude logical और something check किया जाएगा और second stage CBT में आपका total जो है सो आपका section wise पूछेगा आपका आपना domain से पूछेगा जैसे आप electrical इंजिनियर के अपलाई कर रहा है तो electrical से पूछेगा अगर आप जो mechanical का अपलाई कर तो mechanical domain से पूछेगा तो second stage CBT में domain wise जो आपका question रहेगा ठीक है दोस्तों important dates देख लिजे आपका तो आप देखी हुए है कि final submission जो आपका 31st है last date registration का ठीक है और start second January से होड़ी तो सबसे महत्पूर्ण चीज़ है आप apply कैसे करेंगा apply करने में बहुत सारे लोगों को problem होती है ठीक है तो सबसे पहले यहाँ पे click here more details के लिए आप click करेंगे यहाँ पे तो आपका यह सो खुल जाएगा page ठीक है इसमें पूरा details दिया हुआ है ठीक है यह 63 page का total information है जो railway के official notification है और आप यहाँ से direct apply करने के लिए यह link दिया हुआ यहाँ से direct click करेंगे तो आपका यह खुल जाएगा आप apply कहा करना है तो सबसे पहले आप notification में चेक कर लेंगे है step by जो submit करने का online application का उदिया हुआ है तो सबसे पहले आपको select करना है कि कौन सा rrb में आप apply करना है जो आप select करेंगे उसी में apply करना है और उसमें आप एक बार select कर लिए तो फिर change नहीं कर सकते उसी zone में आपको job भी मिलेगे ठी तो इस ही सलामत चलेक्ट करेंगे rrb कौन सा select करना है वो देख लेंगे कि किस rrb में कितना वेकेंसी है फ़ले वो चेक कर लेंगे तो दोस्तों मैं यह बताना चाहूंगा कि चैन्ने कौलकाता मूंबई यह सबसे ज़्यादा मूंबई में है उसके बाद second stage में जो कोलकाता है फिर चे नहीं है फिर चंदीगर है यह सारे चार पार जो ารवी है उसमें सबसे ज्यादावेकंशी है ठीक है तो आपको जिस हिसाब से आपका सहलियत हो वो जो सुससे आप अरण भी सेलेक्ट कर लीजे उस आरड़ बी अलहावाद में बहुत सारी वेकेंसी है तो जैसे मैं सेलेक्ट कर रहा हूं आरड़ बी अलहावाद सेलेक्ट करने बाद कंफर्म कीजिए यहां से फिर आप अपलाई कर सकते हैं तो यहां देख लिए आपको एस्टेब एस्टेब पहली यहां मैं बता दे रहा हूं तो कंफर्म करने के बाद जो सबका रेइस्टेशन डीटेल्स तो रेइस्टेशन करना हो गाड़ा इस्टेशन में आपका नेम डेट अब वर्ड फादर नेम यह सारा चीज़ है तेंथ मार्क सिट के अनुसार पूरा एकड़ करके अटीक है कोई भी मिस्टेक नहीं होना चाहिए और इ-mail ॐड और मोबायल नंबर जो आपको बढ़ना है छोकि आपको defenses एमेल भी Divine होगा और पर नेक्स्ट जू है सा अल्डेदी रेइस्टर दिखेगा फिर आप जू हैसो रेइस्ट्रेशन नंबर और पासवोड डाल के रेइस्ट्र करेंगे राइस्टर करने के बाद आपको एज़्यक्येशं יים कर सकते हैं ठीक है सेट प्रियृरिटि किसमें फॉस्ट को रेखें किसमें सेकेंड को फिर करना नेक्स्ट में आपको payment करना होगा तो आप चलान के अधर क करना तो सबसे zar song यह होगा कि आप ऑनलाइन करने करने के बाद फिर आपका finish हो जाएगा फिर आप final submit कर सकते हैं ठीक है और आपका यहाँ पर detail educational qualification भरने के बाद आप यहाँ पर देख लिजिए एक और section बांकि है कि exam language select करना पड़ेगा exam language कौन सा language आप exam देना चाहेगा इंग्लीज या बहुत सारा exam language वह वह exam select करने के बाद फिर आपको एक चीज़ और bank account details भरना पड़ेगा चुकि इसमें यह है दोस्तों कि अगर आप जो है first cbt attend कर लेंगे तो आपको पैसा जो है तो 400 something refund कर देगा ठीक है application fee totally 500 लेते हैं वो भी सी candidate के लिए ठीक है और SCST के लिए 250 है तो आपको जो कुछ after cbt first जो attend कर लेंगे उसके बाद आपको 400 refund कर देगा तो refund करने के लिए आपको account details जो है देना पड़ेगा यहां पी इस case में अगर आप attend नहीं करते हैं first cbt तो आपका पैसा refund नहीं होगा टोटल 500 का 500 लोग ले लेंगे अगर आप first cbt attend कर लेते हैं तो आपका 400 refund कर लेगा ठीक है तो refund करने के लिए bank account और डिटेल जो है वह भरना है वह भरने के बाद फिर आएंगे आप फोटोग्राफ और सिग्नेचर अप्लोड करना है तो सबसे पहले जो स्पेस्विकेशन दिया आपए इस size में फोटोग्राफ होना चाहिए प्रोपर साइज दिया हुआ है त्क है फिर सेम साइज में आपका दिया हुआ है ये signature का भी होना चाहिए सिंगनेचर जो les expressions से कह एक सेकेटब करना होगा घर यह सब अपलोड करने के पाद फासे ंस और हम जो कर देंगे अब अगर आपसे मिशन करने में कोई like mistake हो गया earlier तो modify कर सकते हैं कोई दिकत में modify करने का फिर sorry पर चार्ज लेगा और modify बाद में भी कर सकते अप्टर final submission लेकिन हा modification करने का दो ही आपके chance है दो के अलावा फिर तीसरा बार नहीं modification कर सकते हैं so carefully आप जो से fill up करेंगे फॉर्म ठीक है तो यही इस सारा procedure है जो इस तरह से आप apply कर सकते हैं तो एक बार देख लेते हैं थोड़ा practical में कैसे apply करते हैं आपको सारा चीज तो मैंने बता दिया ऐसे करके apply करने एक बार practically देख लिए तो यहां देख लिए यहां पर new registration है ना तो यहां टिक कर दिए पूरा condition परने के बाद फिर आप new registration की तो निव रिए टेशन में देख लिए यहां पर हम मैंने अलावाद चूज किया था ते लावाद चूज करने के बाद आप नेम भढ़ेंगे यहां पर नेम री इंटर ने यह सारा चीज भरने के बाद एक एक करने के बाद यहां पर यहां पर सब्मिट करेंगे सब्मिट करने के बाद आपका रेश्टेशन आईडी और पासवोड क्रियेट हो जाएगा ठीक है रेश्टेशन आईडी और पासवोड क्रियेट होने के बाद फिर यहां पर आएंगे आप यहां पर फिर से आने के बाद यहां पर अल्रेडी र पर किलिक करने के बाद आपका जो user ID और registration ID और पास्वूड प्रियेट होगा उससे आप यहां पर login करेंगे और login करने के बाद फिर जो आपका educational qualification and everything जो भरना है तो फिर second step में आपको फिर आगे जो मैंने बताया था यहां पर यह सारे ची इस तरह से भरना पड़ेगा तो दोस्तों इस तरह से आप जो अप्लिकेशन फॉर्म भर लेंगे step by step अगर आपको कोई ठीक है तो दोस्तों आज के लिए इतना ही फिर जो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जो आप वीडियो को जो लाइक कीजिएगा सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा ठीक है दोस्तों तब मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो मे तब तक के लिए धन्यवाद